दोस्तों, Festive सीज़न शुरू हो चुका है और अभी अभी जन्माष्टमी गई है, अब आने वाली है श्री कृष्ण जी की छठी, उसके बाद में नवरात्रे आएंगे जो कि नौ दिन तक चलेंगे। ऐसे में खुद को प्रेजेंटेबल दिखाने के लिए या प्रेजेंटेबल रहने के लिए हमें कुछ ऐसे kurta सेट्स की ज़रूरत होती है जो कि फेस्टिवल्स को ध्यान में रखते हुए सुंदर तो हों ही, साथ ही साथ कंफर्टेबल भी हों, सारा दिन काम कर सके, मूव कर सके, कुछ भी कहीं जाना हो तो वहाँ जा सके। तो ऐसे में मैं आज आप सबके साथ में शेयर करने जा रही हूँ सेवन kurta और kurta सेट्स इस तरीके के जो आप फेस्टिवल्स पर पहन करके सारा दिन अपना काम कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, बजट फ्रेंडली भी है। शॉपिंग की है वो की है अमेज़न से, तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे दो kurta set को मैंने ट्राई कर रखा है पहले से ही, इसलिए उनका रिव्यू मैं उसके अकॉर्डिंग दूंगी और बाकी kurta सेट्स का जो रिव्यू रहेगा वो आपके साथ में ही मैं शेयर करूंगी। इनके पैकेट्स मैंने खोल करके देख लिए हैं, अभी साइज़ वगैरह कुछ भी चेक नहीं किया है। हालांकि मैंने सारे ही एक्सेल साइज़ में मंगाए हैं, लेकिन देखने के बाद में, पहनने के बाद ही रिव्यू करूंगी कि क्या साइज़ और फिट है इसकी। इस तरह के kurta set ना आप डेली वेयर में, ऑफिस वेयर में या फिर आप जैसे आसपास कहीं जा रहे हैं तब भी पहन करके जा सकते हैं। तो ये स्काई ब्लू और वाइट का kurta है, GoSriKi ब्रांड का kurta है। सबसे पहले इसके कुर्ते की बात करती हूँ। ये रेयॉन मटेरियल है, काफ़ी कूल इफेक्ट दे रहा है और थ्री फोर स्लीव्स है। स्लीव्स के ऊपर इस तरीके से जो क्रोशिया लेस होती है ना वो लगाई हुई है और वाइट कलर का यहाँ पर एक पैच दिया हुआ। नेक पर आप देख सकते हैं कि हल्का सा ये डिज़ाइन बना हुआ है। गला मुझे इसका देखने में थोड़ा सा छोटा लग रहा है, लेकिन पहनने के बाद ही बताऊंगी। हम के आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ना दोनों साइड में इलास्टिक दी हुई है। इसकी पैंट है, पैंट के ऊपर भी यहाँ पर क्रोशिया लेस और हल्की सी डिटेलिंग दी हुई है। और ये है शिफॉन का दुपट्टा, बहुत ही सॉफ्ट है और दुपट्टे के चारों तरफ ना ये इस तरीके से दी है क्रोशिया लेस। सेट में ना यहाँ साइड से भी पट्टी दी हुई है और क्रोशिया है। स्लीव्स इसकी थ्री फोर्थ हैं और इसके ऊपर भी लेस है, कुछ इस तरीके से शिफॉन का दुपट्टा है। दुपट्टा काफ़ी चौड़ा है, क्रोशिया की लेस है, काफ़ी कंफर्टेबल, काफ़ी सूदिंग सा कलर है। लेकिन मुझे ये थोड़ा सा कमर से लूज़ है, मुझे ऐसा लगता है कि मुझे लार्ज साइज़ आएगा। ये मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा है कलर, फिट, और आप देखो पीछे से भी ये कुछ इस तरीके से है, मुझे तो बहुत पसंद आया। तो इसकी प्राइस की बात करूँ तो इसका प्राइस है सिक्स फिफ्टी नाइन रुपीज़ ओनली, जो कि आज के प्राइस के हिसाब से डील में है। वैसे इसका प्राइस थोड़ा सा बढ़ा हुआ था। और ये बहुत ही खूबसूरत सा, बहुत ही प्यारा सा ऑफ वाइट कलर का चिकनकारी का जो एम्ब्रॉयडरी होती है ना, उसका kurta set है। वुमन चिकनकारी kurta set है। हालांकि अनारकली वाइट कलर लिखा है इसके ऊपर। चिकनकारी kurta और दुपट्टा, इसके साथ में प्लाजो नहीं आती है। तो सबसे पहले आपको kurta दिखाती हूँ। kurta बहुत ही ज़्यादा प्यारा है, इस तरीके से है। ये वाइट कलर का kurta है, बहुत ही सॉफ्ट जो कॉटन होता है, मलमल टाइप का कॉटन, उसका kurta है। पूरे के ऊपर वाइट कलर की चिकनकारी जैसा एम्ब्रॉयडरी है, हालांकि ये मशीन वर्क है। और इसके ऊपर सारे में ही वाइट कलर के सीक्वेंस का वर्क दिया है। अनारकली टाइप का है, आप घेरा देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा तो नहीं है लेकिन कम भी नहीं मैं बोलूँगी इसको। यहाँ से पूरा नीचे कट वर्क मिलता है जो कि कुर्ते को बहुत अच्छा लुक देता है। और नीचे भी काफ़ी चौड़ी बॉर्डर के तरह एम्ब्रॉयडरी दे रखी है। काफ़ी सारी कलियां हैं, हाफ स्लीव्स है और स्लीव्स के ऊपर इस तरीके की सिल्वर कलर की लेस दी हुई है। आगे से फ्रंट में ये कट दिया हुआ है छोटा सा। फैब्रिक जो है इसका थोड़ा कड़कड़ वाला फैब्रिक है, यानी कि थोड़ा ऑर्गेन्जा टाइप का फैब्रिक है, लेकिन ऑर्गेन्जा नहीं है, कॉटन ही है। और दुपट्टा बिल्कुल सिंपल सा है, प्लेन, इसके चारों तरफ लेस लगी है। सवा दो मीटर का दुपट्टा है और दुपट्टा बिल्कुल प्लेन है। और इसका ये दुपट्टा, ये दोनों ही मुझे बहुत पसंद आ रहे हैं। इसका फिट, इसका लुक, इसका सीक्वेंस वर्क मुझे बहुत पसंद आ रहा है। स्लीव्स भी आप देख सकते हैं एल्बो तक है और स्लीव्स के ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हैं लेस है और बिल्कुल भी चुभ नहीं रहा है। समर्स के हिसाब से बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, बहुत ही अच्छा आ रहा है। मेरे इसके साथ में प्लाजो नहीं मिले हैं तो मैंने खुद के प्लाजो इसमें यूज़ किए हैं। हालांकि दुपट्टा इसके ऊपर मुझे ये वाला इतना अच्छा नहीं लग रहा है। और इसको ऐसे भी पहना जा सकता है, एज अ ड्रेस भी पहना जा सकता है समर्स में। हल्का सा सी थ्रू मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर अगर स्लिप ऑन पहना जाएगा तो ये ज़्यादा अच्छा लगेगा। बहरहाल ये मुझे काफ़ी पसंद आया और वर्थ इट है। इस कुर्ते सेट का प्राइस मैंने आपको बता ही दिया, सेवन नाइन्टी नाइन है। और ये मैंने लिया है Max से। Max से इसका प्राइस है one thousand five hundred seventy five rupees. हालांकि पिक्चर में ये वाला जो kurta set है ये हॉट पिंक कलर या मेजेंटा पिंक कलर का दिखाया था और इसके ऊपर डिस्क्रिप्शन जो लिखा था वो मस्टर्ड कलर का था। अगर इसके साइज़ अवेलेबल हुए तो आपको मिल जाएगा। ये मैंने लार्ज में, ये मैंने लिया था एक्सेल में, एक्सेल में ही लिया था। ये है वो kurta, बहुत ही प्यारा सा देखने में लग रहा था इसका हॉट पिंक कलर, तो मैंने इसका सोचा कि अगर मस्टर्ड कलर भी आएगा तो भी अच्छा लगेगा। तो सबसे पहले आपको इसका जैकेट दिखाती हूँ। ये जैकेट है इस तरीके का, चंदेरी कॉटन है, चंदेरी सिल्क कॉटन जो कपड़ा होता है वो है। ये है इसका जैकेट, काफ़ी लॉन्ग जैकेट है और थ्री फोर स्लीव्स का जैकेट है। इसके ऊपर यहाँ पर पफ स्लीव्स है और स्लीव्स के ऊपर इस तरीके का पट्टी दी हुई है।
अभी आप इसका kurta देखोगे तब आपको समझ में आएगा। प्रिंट किया हुआ है इसके ऊपर, एम्ब्रॉयडरी नहीं है। ये है रेयॉन स्लीवलेस kurta है, प्रिंट अच्छा है, इसका कलर अच्छा है, बट इसका फिट और इसकी क्वालिटी मुझे ओके ओके लग रही है। प्राइस के हिसाब से थोड़ा ज़्यादा महंगा लग रहा है। बाकी कलर वगैरह और पहनने के बाद में कैसा लगता है, चलो इसको पहन करके दिखाती हूँ। और इस kurta set का जो लुक फिट है वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं इसमें बिल्कुल बलून लग रही हूँ। <laughs> तो मैं तो इसको रिटर्न करने वाली हूँ क्योंकि इसका kurta तो फिर भी बहुत अच्छा है, उसका साइज़ और फिट बहुत अच्छा आया है, लेकिन ये जैकेट के हिसाब से बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। अगर मैं इसको जैकेट के अलावा पहनूंगी तभी अच्छा है, तो मैं तो इसको रिटर्न करने वाली हूँ। है फरेंसा ब्रांड की तरफ से और इसका प्राइस है सब six eighty rupees. Mustard yellow colour का ये Chanderi silk full sleeves kurta है। तो kurta है कुछ इस तरीके का और एम्ब्रॉयडर्ड kurta है, जरी का काम किया हुआ है और Round Neck है। आप देख सकते हैं ये स्लीव्स है, काफ़ी सॉफ्ट वाला सिल्क इसका है। स्लीव्स के ऊपर भी यहाँ पर जरी की एम्ब्रॉयडरी की है और सीक्वेंस का काम किया है। पूरा नेक के ऊपर अच्छे से एम्ब्रॉयडरी की है और नीचे के साइड में बूटी दी हुई है। यहाँ पर अंदर इसमें आपको लाइनिंग भी मिल जाएगी। स्टिचिंग काफ़ी अच्छी है, कोई धागा वगैरह नहीं निकल रहा है। टेलर स्टिच जो कुर्ते होते हैं कुछ उस तरह की मुझे इसकी स्टिचिंग जो है वो दिखाई दे रही है। कुछ मैंगो Yellow कलर का पूरी फुल स्लीव्स हैं, लेकिन थोड़ी सी और लंबी होती तो ज़्यादा अच्छा था। एम्ब्रॉयडरी काफ़ी अच्छी है इसके ऊपर, आप देख सकते हैं नेक के ऊपर पूरा भरा हुआ है नेक। हालांकि नेक थोड़ा सा छोटा है, फिटिंग बहुत अच्छी है और चुभ नहीं रहा है कहीं से भी, बहुत कंफर्टेबल है। एम्ब्रॉयडरी भी बिल्कुल नीट एंड क्लीन तरीके से की हुई है, कहीं पर कोई धागा नहीं खिंच रहा है, कोई ऐसा ख़राब नहीं लग रहा है। मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, इसको तो मैं रखने वाली हूँ। इस कुर्ते के बाद में बारी आती है एक और Max के कुर्ते की, जो कि है अगेन सिल्क में, और ये है कुछ इस तरीके से। ये सिर्फ kurta है, प्राइस इसका नाइन फोर्टी वन है और सिल्क टाइप का ये kurta है, सिल्क में ही है, सिल्क ब्लेंड, सॉफ्ट है। इसके ऊपर जो प्रिंट किया हुआ है वो गोल्डन फॉइल प्रिंट टाइप का है और पिंक कलर में है। आप इस तरह का kurta बहुत ज़्यादा चटक बटक वाला kurta नहीं है, इसको पहन करके आप दिन में भी रह सकते हैं, शाम में भी पहन करके रह सकते हैं। नवरात्रि वगैरह आ रहे हैं तो उसमें पहन करके रहा जा सकता है। तो ये है वो Max का kurta जिसके ऊपर थोड़ी सी डल फॉइल प्रिंट है और पिंक कलर की प्रिंटिंग है। हालांकि मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि जितने भी kurta set मैंने एक्सेल में मंगाए हैं, अगर आप मेरे बॉडी साइज़ के हैं तो आप लार्ज में मंगाइएगा, क्योंकि मेरे सारे ही ये लूज़ हैं कमर से।
और काफ़ी लूज़ हैं, आप देख सकते हैं इतने इतने। तो ये भी काफ़ी लूज़ है। आप अगर एक्सेल साइज़ में मंगाएंगे तो प्रिंट और कलर जो भी है जेन्युइन रिव्यू है मेरा। कुर्ते का कलर, प्रिंट, फील बहुत अच्छा है, बस इसका थोड़ा सा साइज़ मुझे लूज़ है तो इसको चेंज करके दूसरा मंगाने वाली हूँ मैं। है GoSriKi ब्रांड का एक ये kurta set. ये kurta set मैंने ना एक साल पहले ख़रीदा था, हालांकि मैंने इसको पहना नहीं, तो सोचा कि चलिए आपके साथ में इसका भी रिव्यू शेयर कर देती हूँ। ये GoSriKi ब्रांड का है और लगभग 700 इसकी प्राइस है। और kurta की अगर मैं बात करूँ तो कॉटन का kurta है, 100% अच्छा है कपड़ा इसका, काफ़ी कंफर्टेबल है। गोल्डन कलर का इसके ऊपर जरी का काम किया है, साथ ही सीक्वेंस वर्क भी है गोल्डन। और यहाँ स्लीव्स के ऊपर 3-4 स्लीव्स हैं, यहाँ पर गोल्डन किनारी दी हुई है। तो ये मुझे काफ़ी कंफर्टेबल आया था, हालांकि अब ये काफ़ी बड़ा है मेरे, तो मैं इसका ट्राई नहीं कर रही हूँ। लेकिन ये भी मैंने एक्सेल में ही लिया था, लेकिन ये एक्सेल काफ़ी खुला है, तो अगर आप इसको परचेज़ करते हैं तो आप लार्ज साइज़ में लीजिएगा और बहुत अच्छा रहेगा अगर आप मेरे बॉडी टाइप के हैं तो। ये इस तरीके की है, बैक साइड में इलास्टिक है, आगे से बेल्ट दी हुई है और नीचे ये प्लाजो है। एक्चुअली नीचे के साइड में भी इसमें ये गोल्डन किनारी की लेस दी हुई है। एक है इसमें, इस साइड में पॉकेट है, इसका शिफॉन का दुपट्टा है और दुपट्टे के भी चारों तरफ जो मैट वाली गोल्डन फिनिशिंग वाली जो लेस होती है वो दी हुई है। दुपट्टा काफ़ी चौड़ा है, 2.25 मीटर का इसका दुपट्टा है। मैं ट्राई ऑन इसका इसके से पहले वाले वीडियो में, जन्माष्टमी वाले वीडियो में मैं शेयर कर चुकी हूँ, क्योंकि ये मैंने जन्माष्टमी पर पहना था और मुझे बहुत पसंद आया। इनफैक्ट मुझे कई कॉम्प्लीमेंट भी मिले। तो ये है हॉट पिंक कलर में या फिर मेजेंटा पिंक कलर में indo era ब्रांड का। और इसके प्राइस की बात करूँ तो ये 1675 का है या 1575 का है, 100 रुपीज़ में मैं कंफ्यूजन में हूँ। नेट का दुपट्टा है। सबसे पहले इसके दुपट्टे की बात करती हूँ तो दुपट्टा ना स्टॉल स्टाइल में है, पूरा कटिंग वाला दुपट्टा है और दुपट्टे के दोनों साइड में इस तरीके से, चौड़ा दुपट्टा नहीं है, पतला ही है लेकिन लंबा है, 2.25 मीटर का। और दुपट्टे के बीच बीच में इस तरीके की बूटी है। ये गोटा पत्ती टाइप का काम किया हुआ है, जरदोजी जरी जरदोजी जो होती है उसका भी काम किया है, पूरा भरा हुआ दुपट्टा है। तो अगर आप इसको साइड से लेते हैं तो ये सफिशिएंट है, अच्छा लगेगा। और इसके ऊपर भी ना छोटा छोटा सीक्वेंस लगा है गोल्डन कलर का। तो पैंट सिल्क में है, सिल्क ब्लेंड इसका कपड़ा है, लाइनिंग दी हुई है, काफ़ी कंफर्टेबल था। मैंने इसको 3-4 घंटे पहन करके रखा था और कहीं से कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं आई। इसमें आगे बेल्ट है और पीछे इलास्टिक दी हुई है इस तरीके से। और ये प्लाजो है, प्लाजो बोल सकते हैं इसको, पैंट बोल सकते हैं। इसकी चौड़ाई कुछ इस तरीके से है इतनी। और प्लाजो के ऊपर भी, पैंट के ऊपर भी इस तरीके से यहाँ पर जरी का काम किया है, काफ़ी अच्छा है। मैं हाईली रिकमेंड करूँगी कि अगर आपको थोड़ा हैवी सूट लेना है तो इसमें जा सकते हैं। अच्छा, इसमें कलर दो अवेलेबल हैं, एक मस्टर्ड Yellow कलर और एक ये हॉट पिंक कलर। मुझे हॉट पिंक कलर पसंद था तो मैंने ये लिया है, और मस्टर्ड कलर भी इसका काफ़ी अच्छा है। ये है इसका पूरा नेक और पूरा भरा हुआ है, आप देख सकते हैं पूरा नीचे तक। स्ट्रेट फिट kurta है, थ्री फोर स्लीव्स है, स्लीव्स के ऊपर भी ये इस तरीके से डिज़ाइन दिया हुआ है। ये मुझे काफ़ी पसंद आया है, बहुत हैवी kurta है, आप इसको पार्टीज़ में, फंक्शंस में पहन करके जा सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही था, आशा करती हूँ आपने एंजॉय किया होगा। कौन सा kurta set आपको ज़्यादा पसंद आया मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। कुछ भी अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। Till then be happy, be active, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। Bye bye.